हे गाइस, आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जो देखिए सिर्फ पाँच साल पहले साठ पैसे की हुआ करती थी और आज है ये इक्यावन रुपये की। और पिछले एक साल में अगर हम इसको देखें तो ये कंसोलिडेशन मोड में है। अब जाके जो है कंपनी एक ब्रेकआउट दे रही है, फिर से एक अच्छा प्रॉफिट इसमें होने वाला है। और देखिए मैक्सिमम चार्ट अगर हम देखते हैं तो कंपनी की जो लिस्टिंग है वो लिस्टिंग ही पंद्रह रुपये पर हुई थी, लेकिन आपको पता ही है 2008 में ये लिस्टिंग हुई थी। और 2008 में क्या हुआ कि मंदी आई थी बहुत भयानक वाली, तो इस मंदी में टूटकर ये शेयर जो है बहुत नीचे पहुंच गया था, लगभग एक रुपये दो रुपये के आसपास ये पहुंच गया था। और उसके बाद फिर बहुत ही लंबा पीरियड एक कंसोलिडेशन का इसका रहा। और फिर पिछले पाँच सालों में जैसे ही हमारी भारतीय गवर्नमेंट ने एक पहला स्कीम एक इसके लिए लॉन्च की, उसमें सीधे आठ हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया कंपनी ने। तो देख लेते हैं कंपनी के बारे में। उससे पहले आपने अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, ताकि ऐसी ही आपको penny stocks की जो best penny share हैं उनकी वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलते हैं, देखिए आगे देखें कंपनी के बारे में। देखिए कंपनी का जो पी है सैंतालीस पॉइंट बहत्तर का है, जबकि सेक्टर अभी भी लॉस में ही है। सेक्टर का पी चल रहा है माइनस में sixty point nine eight percent और पीवी रेशियो भी आप देखेंगे तो दस परसेंट से ऊपर का है, दस से ऊपर का है। नीचे देख लीजिए इसके कुछ कॉम्पिटिटर डीएलएफ, माइक्रोटेक और साथ में है ओबरॉय रियल्टी और भी बहुत से हैं। और किसी भी कंपनी ने अभी तक रिटर्न्स इस साल नहीं दिए हैं, क्योंकि रशिया और यूक्रेन की लड़ाई का आपको पता ही है। कंपनी के रिजल्ट्स देखिए कितना बढ़िया कंपनी कमाती है। 2019 में सिर्फ इक्यानवे लाख रुपए कमाए, फिर इसके बाद 2020 आया एक लाख सॉरी एक करोड़ छियासठ लाख। फिर 2021 में देखिए कितना तकड़ा जंप इसने मारा है, बाईस करोड़ इकतीस लाख। और इस साल अभी तक जो है तेईस करोड़ अठहत्तर लाख रुपए कमा चुकी है कंपनी। तो बहुत ही अच्छी कंपनी है। कंपनी जो कामकाज करती है इसका कामकाज देख लेते हैं अभी। साथ ही साथ देखिए इसमें जो है प्रमोटर होल्डिंग बहुत अच्छी है, वो भी आपको दिखाएंगे। देखिए कंपनी का मार्केट कैप देख लेते हैं। सिर्फ 1250 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। एक माइक्रो कैप कंपनी है। और जो इसका करंट प्राइस चल रहा है वो चल रहा है अभी इक्यावन रुपये बीस पैसे। हाई देखेंगे पचपन रुपये और लो देखेंगे तो उन्नीस रुपये है। और कंपनी क्या करती है ये देख लेते हैं। देखिए कंपनी जो है ट्रेडिंग करती है फैब्रिक्स में, मतलब कपड़े में काम करती है, और रियल इस्टेट में काम करती है, शेयर में Share market में भी अपना इन्वेस्ट ही करती है, डेरिवेटिव्स में भी, ऑप्शन, फॉरेक्स, कमोडिटी और जितनी भी फाइनेंशियल सर्विसेज हैं इन सब में ये कंपनी जो है कामकाज करती हुई दिखाई देगी आपको। और इसके जो चेयरमैन हैं।
उन्नीस सौ सतासी में ये जो है स्टेबल हुई थी। और देखिए कंपनी का मार्केट कैप है सिर्फ 1250 करोड़ का, करंट प्राइस इक्यावन, और अगर हाई देखेंगे तो पचपन रुपये, लो देखेंगे तो उन्नीस रुपये है। कंपनी का चार्ट आपने वहाँ भी देख लिया था, तो यहाँ देखने की कोई आवश्यकता है नहीं। प्रोज और कॉन्स देखेंगे तो कुछ दे नहीं रखा है डाटा ऐसा। कंपनी का जो रियल सेक्टर है वो है टेक्सटाइल। देखिए Trident, Welspun, Raymond, Go Fashion, ये बड़ी बड़ी कंपनियां इसकी जो है कॉम्पिटिटर हैं। कंपनी की ईयरली सेल्स देख सकते हैं। देखिए 2007 में कभी ये 11 थी, 11 करोड़, 8 में 2 करोड़ और बहुत ही कम थी, 2 करोड़, 1 करोड़, 1 करोड़, ये आप देख सकते हैं। लेकिन इस बार देखिए पिछले बार 2017 में थी ये 50 करोड़ की और अब जो है 2022 में एक सौ पिचासी करोड़ की ये हो चुकी है। तो बहुत ही अच्छा एक जंप है कंपनी की सेल्स में। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लिए, ऑपरेटिंग मार्जिन और प्रॉफिट भी आप देखिए, पहले लॉस में थी कंपनी यहाँ तक, इसके बाद प्रॉफिट में आई और पिछले बार थी 2 करोड़ के प्रॉफिट में और पिछले साल से इस बार जो है देखिए सीधे 40 करोड़, कितना तगड़ा जंप यहाँ पर इसने लगाया है कंपनी ने। तो बहुत ही शानदार कंपनी का नंबर है अभी तक। अगर सी ए जी आर देखें, कंपाउंड जो ग्रोथ है इसकी स्टॉक की, देखिए सेल्स ग्रोथ पिछले 10 सालों में 33% से बढ़ी है, 5 सालों में 30% से, 3 साल का और 1 साल का डाटा इसमें दिया नहीं है अभी। और स्टॉक सी ए जी आर 10 साल में अट्ठावन परसेंट, पाँच साल में एक सौ इकतालीस परसेंट, तीन साल में दो सौ बत्तीस परसेंट का, और अभी इस साल का जो है एक साल का वो है 89%। तो बहुत ही शानदार ये आंकड़े दिखा रहे हैं कि कंपनी कितनी अच्छी होगी, कितना अच्छा रिटर्न आपको दे रही है। अभी देख लेते हैं कंपनी के रिजर्व और बोरोइंग। देखिए रिजर्व जो है 17 करोड़ के कंपनी के पास रिजर्व हैं और बोरोइंग अर्थात कर्जा जो है पहले कभी हुआ करता था 2007 में, इसके बाद धीरे धीरे कम होता गया और अब जाके लगभग डेब्ट फ्री है। 1 करोड़ का सिर्फ इस पर कर्जा है कंपनी पे, जो कि बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता है। 1200 करोड़ की कंपनी है, उसके सामने लगभग डेब्ट फ्री ही ये हुई। और देखिए सबसे बड़ी जो बात है इसमें, सबसे जो पॉजिटिव पॉइंट है वो यहाँ दिखता है शेयर होल्डिंग पैटर्न में। देखिए कभी जो है 2019 में प्रमोटर्स के पास सिर्फ उनचास परसेंट हुआ करता था और अब जा जाके 2022 में जो है जून 2022 के आंकड़ों के अनुसार कंपनी के पास लगभग बहत्तर करोड़ सॉरी बहत्तर परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग है और 75 से ज़्यादा आप भी जानते हैं कि हो ही नहीं सकती है। इसमें एफ I I भी आए हैं और लगभग सवा दो परसेंट की एफ I I ने भी होल्डिंग इसमें बना रखी है और पब्लिक के पास सिर्फ 26% है। तो बहुत ज़्यादा माल जो है पब्लिक के पास नहीं है, सिर्फ 26% पब्लिक के पास है, बाकी का 74% एफ I I और प्रमोटर्स के पास है। तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है कि प्रमोटर्स ने बहत्तर परसेंट की होल्डिंग बना रखी है और इंक्रीज की है, होल्डिंग जो है इंक्रीज ही की है, डिक्रीज नहीं की है। अब जाके देख लेते हैं कंपनी का नाम। देखिए कंपनी का नाम है Ritesh properties and industries limited और ये कंपनी उन्नीस सौ सतासी में मैंने आपको पहले ही बताया है कि स्टेबल हुई थी। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल के आइकन को ज़रूर दबा लें। ऐसी ही वीडियो आपको हमारे चैनल पर हमेशा मिलती रहेंगी। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।